नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jeet technicaleducation में। फ्रेंड्स, aaj hum is video में बात करने वाले हैं कि अगर आप Sewayojan विभाग उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट पे अपना रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, प्रोफाइल वगैरह सारा कुछ कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद में आपको पता चलता है कि आपकी प्रोफाइल गड़बड़ हो रखी है, यानी कि आपने जो डिटेल डाल रखी हो मिस हो रखी है, चाहे वो आपकी पर्सनल डिटेल हो गए या फिर address वगैरह आपने कुछ गलत डाल रखा है, या फिर आपके एजुकेशनल डिटेल जैसे उसमें आपके मार्क्स वगैरह जो मांगे जाते हैं आपने गलत डाल रखे हैं, तो आप उनको जो है कैसे संशोधित कर पाएंगे। अधिकतर ये जो प्रॉब्लम आती है जो यानी कि बाहर दुकान से अपना रजिस्ट्रेशन करवाते हैं उन्हीं के साथ आती है। बाकी जो खुद से रजिस्ट्रेशन करते हैं मैक्सिमम सभी लोग जो है अपना जो है उसे संशोधन खुद से कर लेते हैं। लेकिन अगर जो दुकान से करवाते हैं या फिर पहले से जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करवा रखा है उनके साथ ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल जाती है। तो aaj hum is video में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे कि आप अपनी प्रोफाइल को कैसे संशोधित कर पाएंगे। तो इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखना। साथ ही मेरे चैनल पे अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आपको मिल सके सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, Sewayojan profile में करेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको Sewayojan विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा। लिंक आपको हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां पे जाके अपनी यूजर आईडी पासवर्ड डाल के सबसे पहले अपने आप को लॉगिन करेंगे। जब आप लॉगिन कर लेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से कुछ इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद जब आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपकी प्रोफाइल कंप्लीट की गई है इन्हीं नौ स्टेप में कंप्लीट की गई है। जैसे व्यक्तिगत जानकारी हो गई, आपके संपर्क में जो आपकी यानी कि address वगैरह जो आपका इसमें पड़ा हुआ है, उसके बाद शारीरिक जानकारी हो गई, शैक्षिक हो गया, बाकी आपकी जो लैंग्वेज वगैरह डाल रखे हैं, कौशल, अनुभव, वरीयता और घोषणा, यानी कि इन नौ स्टेप में आपकी प्रोफाइल कंप्लीट की गई है। तो अगर जो आपकी प्रोफाइल गलत हुई है तो इन्हीं नौ स्टेप में से आपने कहीं पर गलत डिटेल डाल रखी है, इसलिए जो है आपकी प्रोफाइल गलत हो रखी है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जिस भी यानी कि जिस भी सेक्शन में आप यानी कि गलत डिटेल डाल रखे हैं, सिंपली आपको उस सेक्शन पे क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार से कुछ इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा, यानी कि जो भी आप डिटेल डाल रखे होंगे आप वहाँ पे जाके एडिट कर देंगे। जैसे मान लो हमने यहाँ पे हाइट डाल रखा है 170, तो सिंपली आपको इसे मान लो करना है 165, तो आपको यहाँ पे डाल देना होगा 165। उसके बाद डालने के बाद में आपको नीचे जो है जाएंगे तो यहाँ पे सुरक्षित का ये ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपको सुरक्षित पे क्लिक करना हो। लेकिन ध्यान हो कि ये डिटेल आपको तभी आप इसे चेंज कर पाएंगे जब आपकी प्रोफाइल वेरीफाई ना हो।
यानी कि आपकी प्रोफाइल सत्यापित ना की गई हो, उससे पहले आपको इन डिटेल को चेंज कर लेना है। तो जैसे आप सुरक्षित पे क्लिक करेंगे तो आपकी डिटेल सुरक्षित कर दी जाएगी, सेव कर दी जाएगी और आपके प्रोफाइल में जो है चीज़ें फिर से अपडेट कर दी जाएंगी। अगर आपकी प्रोफाइल जैसे वेरीफाई हो चुकी है तब आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप जो है नहीं वहाँ पे अपनी डिटेल को नहीं चेंज कर पाएंगे। आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने के लिए आ जाएगा कि आप अपनी सूचनाएं संशोधित नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो मेरी प्रोफाइल है वो ऑलरेडी जो है वेरीफाई हो रखी है, तो इसलिए मैं जो है करेक्शन नहीं कर पाऊँगा। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें।